हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं विकास। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अपने कंप्यूटर से अपने पेन ड्राइव में फ़ोटो या वीडियो या गाने कैसे डालें। अपने कंप्यूटर में जो भी फाइल हैं आप उसको यहाँ पे पेन ड्राइव में कैसे डाल सकते हैं, कैसे कॉपी कर सकते हैं, आइए जानते हैं। सबसे पहले अपना जो पेन ड्राइव है आप उसे अपने कंप्यूटर या लैपटॉप के यूएसबी पोर्ट में लगा दीजिए। तो मैं अपना यूएसबी पोर्ट में पेन ड्राइव लगा देता हूँ। जैसे आप पेन ड्राइव लगाओगे तो आपके कंप्यूटर या लैपटॉप की स्क्रीन पे यहाँ नीचे ऑप्शन खुल जाएगा, पर आपको इस पर क्लिक नहीं करना है। आपको अपने कंप्यूटर या लैपटॉप में आना है, आपको दिस पीसी या माई कंप्यूटर को ओपन करना है। आपको यहाँ पे आपकी जो पेन ड्राइव है मिल जाएगी। तो ये रही मेरी पेन ड्राइव, यूएसबी ड्राइव नाम से आएगी। तो आपका इसमें जो भी डेटा है देख लीजिए, अगर आप इसे हटाना चाहते हैं तो कर सकते हैं, पर मैं इसे नहीं हटाऊंगा। बारी आती है कि इसमें मैं अपनी फ़ोटो वीडियो कैसे डालूं। तो सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूं, मैं यहाँ पे मेरे पास एक फ़ोल्डर है ये वाला, इसमें मेरी करीबन 15 से 20 वीडियो है, टोटल 22 वीडियो है और कुछ हमारी फ़ोटोज़ भी हैं। तो पहले हम इसको डालेंगे, तो हम इस पर क्लिक करते हैं। अगर आप सारी करना चाहते हो तो सिलेक्ट ऑल करिए और यहाँ पे आपको इसे उठा के आपको इस पर राइट क्लिक करना है और आपको मिलेगा यहाँ पे सेंड टू, इस पर क्लिक करें और यूएसबी ड्राइव कर दीजिएगा, यूएसबी ड्राइव करिएगा। वरना एक और तरीका है, आपको सिंपल अपना जो पेन ड्राइव वाला फोल्डर है उसे ओपन करना है। ये हमारी पेन ड्राइव खुल गई है और आपको डायरेक्ट अपना फोल्डर उठा के जिसमें गाने हैं, फ़ोटो है, वीडियो है, उसे उठा के यहाँ पे छोड़ देना है, आपकी फ़ाइल कॉपी हो जाएगी। मैं आपको एक और करके दिखाता हूँ, जैसे कि हमारे दूसरे वाले फोल्डर में कुछ फ़ोटोज़ हैं, हम देखते हैं। तो हम चेक करते हैं कहाँ गई वो फ़ोटोज़। तो ये रही इमेज वाला फोल्डर। तो आपको इस पर राइट क्लिक करना है, आपको मिलेगा यहाँ पे सेंड टू, इस पर क्लिक करें और यूएसबी ड्राइव जी कर दीजिए। वरना एक और तरीका है, इस पर क्लिक करें, कंट्रोल सी करें, कंट्रोल प्लस सी, इससे कॉपी हो जाएगा। फिर बैक करिए, अपने पेन ड्राइव वाले फोल्डर में आइए और यहाँ पे क्लिक करिए एक बार और कंट्रोल प्लस वी कर दीजिए, आपका फाइल यहाँ पे आ जाएगा। देखिए हमारी फाइल यहाँ पे आ रही है धीरे धीरे और जल्दी आ गई है क्योंकि उसमें कम फ़ोटोज़ थी। पर जो हमारा वीडियो वाला फोल्डर है उसमें बहुत सारी फाइल है जिसकी वजह से वो धीरे धीरे आएगी। बाकी हमने आपको बता दिया है, आप इस तरीके को फॉलो करें। वीडियो पसंद आई है लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।